नमस्कार दोस्तों, Balaji Study Adda में आपका स्वागत है। तो पिछले वीडियो में हमने सीटेट अपर प्राइमरी का जो है वो पहला पार्ट देखा था, जिसमें हमने कक्षा छः सात आठ एनसीईआरटी बेस्ड बीस प्रश्न जो है वो Social Science सामाजिक अध्ययन के देखे थे। आज हम देखेंगे उसका पार्ट नंबर टू। तो चलिए शुरू करते हैं प्रश्न नंबर एक से। पहला प्रश्न आपका कह रहा है कि निम्नलिखित ग्रहों में से कौन सा ग्रह जोवियन ग्रह है। ये मैंने प्रश्न जो है पिछले वाले पार्ट में पूछा था और कहा था अगले वाले पार्ट में हम इसका उत्तर देंगे। तो चार ऑप्शन दे रखे हैं, आपको बताना है इन चारों में से कौन सा जो है वो सही होगा। तो चलिए बात कर लेते हैं उत्तर की। तो बिल्कुल आपका ऑप्शन नंबर डी बृहस्पति ग्रह जो है वो बिल्कुल सही हो जाएगा। जोवियन जो ग्रह है वे ग्रह होते हैं जो कि ज़्यादातर हीलियम और उसके साथ साथ हाइड्रोजन ये गैसों से मिलकर जो है वो बने होते हैं। अब जैसे कि बृहस्पति ग्रह हो गया, शनि है, यूरेनस है, नेपच्यून है, इन चार जो आप ग्रह के नाम देख पा रहे हैं इनको जोवियन ग्रह के नाम से जो है वो जाना जाता है। तो नाम एक बार मैं फिर से रिपीट कर रहा हूँ, बृहस्पति, शनि, यूरेनस और उसके साथ साथ नेपच्यून। बढ़ते हैं अपने अगले प्रश्न दूसरे की तरफ कि निम्नलिखित ऊर्जा जो संसाधन है उनमें से कौन प्राचीन समय में वनस्पति संपीड़न द्वारा जो है वो बनी हुई है। तो चार ऑप्शन दे रखे हैं, आपको बताना है इन चारों में से कौन सा सही होगा। बात कर लेते हैं उत्तर की। तो आपका ऑप्शन नंबर डी कोयला ऊर्जा जो है वो बिल्कुल सही हो जाएगा। यहाँ पर जो लिखा हुआ है वनस्पति संपीड़न, इसका क्या मतलब है? आप देखते हैं कि पेड़ पौधे क्या होते हैं, टूट के गिर जाते हैं, जमीन जो होती है उसमें दब जाते हैं, और संपीड़न मतलब दबाव प्रेशर के कारण बहुत लंबे समय तक उसमें ताप और दाब के प्रभाव के कारण वो जो है जैसे कि कोयला हो गया या पेट्रोलियम हो गया, इन सभी में परिवर्तित हो जाते हैं जो कि आपके ऊर्जा के संसाधन है। तो इसीलिए आपका कोयला ऊर्जा यहाँ पर सही हो जाएगा, जो कि प्राचीन समय में आप कह सकते हैं वनस्पति संपीड़न द्वारा जो है वो बनी हुई है। बढ़ते हैं अपने अगले प्रश्न तीन की तरफ। अगला प्रश्न तीन कह रहा है कि स्वतंत्रता और समानता एक दूसरे के विरोधी हैं, ये मत जो है वो किसका है, यानी कि ये कथन जो है वो किसने दिया था, ये यहाँ पर जो है वो पूछा गया है। तो चार ऑप्शन दे रखे हैं, आपको बताना है स्वतंत्रता और समानता एक दूसरे के विरोधी हैं, ये कथन जो है वो किसने दिया था। तो चलिए बात करते हैं उत्तर की। तो लॉर्ड एक्टन जो है आपका बिल्कुल सही हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए। बात करते हैं अपने अगले प्रश्न चार की। अगला प्रश्न चार है कि निम्नलिखित ग्रहों में से कौन सा ग्रह सौर मंडल के जो अन्य ग्रह हैं उनसे विशिष्ट है। तो ऑप्शन के अकॉर्डिंग आपको छांटना है कि इन चारों में से कौन सा आप अलग जो है वो रखेंगे, या कह सकते हैं कि किसकी विशिष्टता अन्य जो चार ऑप्शन है उससे भिन्न है। तो चलिए बात करते हैं उत्तर की। तो आपका ऑप्शन नंबर बी बृहस्पति जो है वो बिल्कुल सही हो जाएगा। सौर मंडल का सबसे बड़ा ग्रह कौन सा है? तो आपका बृहस्पति ग्रह सौर मंडल का सबसे बड़ा ग्रह है। सूर्य से कौन सा नंबर पे आता है? तो बृहस्पति जो है वो पांचवें नंबर पर जो है वो आता है। बृहस्पति का सबसे बड़ा उपग्रह कौन सा है? तो गैनीमीड जो है वो जो बृहस्पति है उसका सबसे बड़ा जो है वो उपग्रह है। और जो द्रव्यमान है बृहस्पति ग्रह का वो सूर्य के हजारवें भाग के बराबर जो है वो माना जाता है। तो ये सारी चीज़ें इसकी विशेषताएं हैं जो अन्य ग्रहों से कह सकते हैं इसे अलग बनाती हैं या विशिष्ट बनाती हैं। बढ़ते हैं अपने अगले प्रश्न पाँच की तरफ। अगला प्रश्न पाँच कह रहा है कि भारत में जो बैंक दर है वो निश्चित की जाती है, तो किसके द्वारा निश्चित की जाती है वो पूछा गया है। योजना आयोग के द्वारा, भारतीय स्टेट बैंक के द्वारा, वित्त मंत्रालय के द्वारा या भारतीय रिजर्व बैंक के द्वारा। तो चार ऑप्शन दे रखे हैं। बात करते हैं उत्तर की, तो बिल्कुल आपका ऑप्शन नंबर डी भारतीय रिजर्व बैंक के द्वारा जो है वो सही हो जाएगा, आपका ऑप्शन नंबर डी। तो भारतीय रिजर्व जो बैंक है ये परिणात्मक जो साख नियंत्रण है उसकी एक विधि के रूप में जो बैंक दर है इसका निर्धारण जो है वो करती है और बैंक दर का उपयोग भी जो है आप कह सकते हैं करती है। तो भारतीय रिजर्व बैंक जो है वो ध्यान में रखिएगा। अगला प्रश्न देखते हैं छठा, कि चंद्रगुप्त मौर्य जो है उसका पुत्र जो है वो कौन था। चार ऑप्शन दे रखे हैं, चाणक्य, अशोक, बिंदुसार या समुद्रगुप्त। आपको बताना है इन चारों में से कौन सा जो है वो सही होगा। तो चार ऑप्शन दे रखे हैं, आपको बताना है चाणक्य, अशोक, बिंदुसार या समुद्रगुप्त में से कौन सा सही होगा। चंद्रगुप्त मौर्य का पुत्र जो है वो कौन था। तो चलिए बात करते हैं उत्तर की। तो आपका ऑप्शन नंबर सी बिंदुसार जो है वो बिल्कुल सही हो जाएगा। चंद्रगुप्त जो मौर्य है वो जो है मौर्य साम्राज्य के संस्थापक थे और उनके बाद जो उनका बेटे थे उनका नाम था बिंदुसार, उन्होंने कह सकते हैं राजपाट संभाला था। और बिंदुसार के बाद जो है वो अशोक आए थे, जिसको आप अशोक महान के नाम से जानते हैं, जिनके संबंध में कलिंग युद्ध जो है वो फेमस है। और यहाँ पर जो चाणक्य देख पा रहे हैं ये जो है जो चंद्रगुप्त मौर्य थे इनके जो है वो गुरु थे, इन्होंने ही सारी चीज़ें इनको सिखाई थी। समुद्रगुप्त जो आप देख पा रहे हैं ये जो है गुप्त साम्राज्य से संबंधित हैं, जबकि चंद्रगुप्त जो मौर्य हैं ये आपके जो है वो मौर्य साम्राज्य से संबंधित हैं। तो ये दोनों में जो है वो अंतर है। तो अब बात करते हैं चंद्रगुप्त मौर्य जो है इनका शासन कहाँ से कहाँ तक फैला हुआ था। उसके लिए एक छोटी सी ट्रिक थी, वो मैंने आपको बताई थी पहले, यहाँ पर मैं एक बार फिर से रिवाइज कर देता हूँ। एक छोटी सी आपको लाइन ध्यान रखनी है, मैं ही बंगाली हूँ, बस इतना सा ध्यान रखिए। ये जो चार दिशाएं आप देख पा रहे हैं, उत्तर, दक्षिण, पूर्व, पश्चिम, इसमें आप मैं जो है, मैं से आपका हो जाएगा मैसूर, मैं से आपका क्या हो जाएगा मैसूर, और ये आपका दक्षिण दिशा हो जाएगी। फिर मैं के बाद वो ही, ही से आपका हो जाएगा हिमालय, ये आपका जो है वो उत्तर दिशा हो जाएगी। मैं ही बंगाली हूँ, बंगाली से आपका बंगाल की खाड़ी हो जाएगी इस तरफ, और यहाँ पर हूँ लास्ट में आ रहा है, यानी हूँ से आपका हिंदू कुश पर्वत जो है वो हो जाएगा। तो इस प्रकार से आप चारों दिशाएं जो है वो याद रख सकते हैं। ये हिंदू कुश जो है वो पर्वत लिखा हुआ है।
तो ये जो है जो साम्राज्य था चंद्रगुप्त मौर्य का वो फैला हुआ था कहाँ से कहाँ तक, तो आप कह सकते हैं उत्तर में हिमालय से लेकर दक्षिण में मैसूर तक और पश्चिम में हिंदुकुश पर्वत से लेकर आपका पूर्व में बंगाल की खाड़ी तक जो है वो चंद्रगुप्त मौर्य जो है इनका साम्राज्य जो है वो फैला हुआ था। तो इसके संबंध में प्रश्न काफ़ी पूछे जाते हैं, इसलिए आपको जो है वो याद होना चाहिए। चलिए बढ़ते हैं अब अपने अगले प्रश्न सात की तरफ। अगला प्रश्न सात कह रहा है कि नेताजी सुभाष चंद्र बोस द्वारा आज़ाद हिंद फौज का गठन जो है वो किया था। तो टोक्यो में, बीजिंग में, सिंगापुर में या रंगून में, ये चार ऑप्शन दे रखे हैं, आपको बताना है कौन सा सही होगा। और इसके अलावा वीडियो पसंद आए तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर अवश्य कीजिएगा, ताकि इसी प्रकार हम आपको अपर प्राइमरी के लिए और अच्छे से अच्छे प्रश्न करा सकें और आपकी अच्छी अच्छी प्रैक्टिस होती रहे। तो चलिए बात करते हैं उत्तर की, कौन सा सही होगा। तो बिल्कुल आपका ऑप्शन नंबर सी जो है वो सही हो जाएगा, यानी कि सिंगापुर में जो है नेताजी सुभाष चंद्र बोस द्वारा आज़ाद हिंद फौज का गठन जो है वो किया गया था। तो कहाँ किया गया था? सिंगापुर में जो है वो किया गया था। बढ़ते हैं अपने अगले प्रश्न आठ की तरफ कि वायुमंडल की निम्नलिखित गैसों में से कौन सी गैस नाइट्रोजन के बाद सबसे ज़्यादा सघनता वाली गैस है? चार ऑप्शन दे रखे हैं आपको, ऑक्सीजन, हाइड्रोजन, ऑर्गन या कार्बन डाइऑक्साइड। तो वायुमंडल की निम्नलिखित गैसों में कौन सी गैस नाइट्रोजन के बाद आपको बतानी है। तो चलिए बात करते हैं उत्तर की। तो आपका ऑप्शन नंबर ए ऑक्सीजन जो है वो बिल्कुल सही हो जाएगा। ऑक्सीजन का परसेंटेज भी आपसे काफ़ी बार पूछा जाता है हमारे वायुमंडल में, तो बीस दशमलव नौ पाँच प्रतिशत आपका हो जाएगा। कहीं कहीं ये डायरेक्ट आपको इक्कीस परसेंट लिखा भी देखने को मिलता है। तो आपका ये जो है वो ऑप्शन नंबर ए जो है वो सही हो जाएगा। बढ़ते हैं अपने अगले प्रश्न नौ की तरफ। अगला प्रश्न नौ कह रहा है कि भारतीय सैन्य अकादमी कहाँ जो है वो स्थित है। चार ऑप्शन दे रखे हैं आपको, देहरादून, माउंट आबू, हैदराबाद या उधमपुर। तो चार ऑप्शन दे रखे हैं, आपको बताना है देहरादून, माउंट आबू, हैदराबाद या उधमपुर में से कौन सा सही होगा। बात करते हैं उत्तर की, तो आपका देहरादून ऑप्शन नंबर ए जो है वो सही हो जाएगा। भारतीय सैन्य अकादमी जो है वो देहरादून में स्थित है। अगला प्रश्न कह रहा है बीसवां कि निम्नलिखित कथनों में से कौन सा कथन ग्राम सभा के विषय में जो है वो सत्य है। चार ऑप्शन दे रखे हैं, आपको बताना है कौन सा जो है वो सत्य है। पहला कथन है कि गांव का हर व्यक्ति ग्राम सभा का सदस्य है। दूसरा कह रहा है कि कोई भी जो 18 साल या इससे अधिक का है वह ग्राम सभा का सदस्य है। तीसरा कह रहा है कि कोई भी जो 21 साल या इससे अधिक का है वो ग्राम सभा का सदस्य है। और चौथा कह रहा है कि एक ग्राम सभा में केवल एक ही गांव होता है। आपको सत्य कथन का जो है यहाँ पर चुनाव करना है। इस प्रकार के भी आपके प्रश्न Social Science में जो है जो कि प्रश्न आते हैं वहाँ पर पूछे जाते हैं। तो चलिए बात करते हैं उत्तर की। तो आपका ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही हो जाएगा कि कोई भी जो 18 साल या उससे अधिक का हो वो ग्राम सभा का जो है वो सदस्य हो सकता है। देखिए जो ग्राम सभा है ये एक गांव या कह सकते हैं कुछ गांव से मिलकर जो है वो बनती है। और जिस व्यक्ति की भी आयु 18 साल या उससे अधिक है तथा जिसे मतदान करने का आप कह सकते हैं अधिकार है, वो ग्राम सभा का सदस्य जो है वो बन सकता है। तो ये जो है इसके संबंध में ध्यान में रखिएगा। बढ़ते हैं अपने अगले प्रश्न 11 की तरफ कि राज्य व्यक्ति से पहले है, ये किसका कथन है? बहुत ही इंपॉर्टेंट कथन है, ध्यान रखिएगा। चार ऑप्शन दे रखे हैं, आपको बताना है कि राज्य व्यक्ति से पहले है, ये कथन जो है वो किसने दिया था। ऑप्शन ए, बी, सी या डी। तो चलिए बात करते हैं उत्तर की, कौन सा सही होगा। तो बिल्कुल आपका ऑप्शन नंबर बी अरस्तु जो है वो बिल्कुल सही हो जाएगा। अरस्तु का ये बहुत फेमस कथन है कि राज्य व्यक्ति से जो है वो पहले है। बढ़ते हैं अपने अगले प्रश्न बारह की तरफ। अगला प्रश्न बारह कह रहा है कि निम्नलिखित में से किसने अफ्रीका से भारत के पश्चिम से समुद्र मार्ग की जो है वो खोज की थी। चार ऑप्शन दे रखे हैं, आपको बताना है इन चारों में से कौन सा सही होगा। इसी प्रश्न को कुछ लोग डायरेक्ट ये पूछते हैं कि भारत की खोज किसने की, तो भारत की खोज जो है वो नहीं पूछा जाता है। यहाँ पर जो लिखा हुआ है समुद्री मार्ग की खोज किसने की, तब आपका प्रश्न जो है वो कंप्लीट होता है। बात करते हैं उत्तर की, तो वास्को डिगामा आपका ऑप्शन नंबर सी जो है वो सही हो जाएगा। ये प्रश्न आई थिंक कल भी आया था और मैंने बताया था 1498 ईस्वी में जो वास्को डिगामा है ये जो है वो पुर्तगाल के नाविक थे और ये कालीकट जो है सबसे पहले पहुंचे थे और इन्होंने ही जो है वो समुद्री मार्ग की जो है वो खोज की थी। देखिए, केवल आप ये कहेंगे कि भारत की खोज की थी तो आप ये भी कह सकते हैं कि मौर्य काल है या उससे पहले गुप्त काल है, तो उन समय में आपके व्यापार जो है वो विदेशियों से होते थे। तो ऐसा नहीं कि उस समय भारत नहीं खोजा गया था, भारत था, विदेशी व्यापार भी होता था, परंतु समुद्री मार्ग की खोज जो है यहाँ पर जो है प्रश्न में ऐड किया गया है, इसके संबंध में यहाँ पर प्रश्न जो है वो पूछा गया। बढ़ते हैं अपने अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न आपका न्यूमेरिकल यहाँ पर पूछा गया है कि एक स्वचालित यंत्र वायु में एक सेकंड में दो सौ छप्पन बार जो है वो दोलन करता है और जब ध्वनि का वेग जो है 330 मीटर प्रति सेकंड दे रखा है तो ध्वनि का तरंग दैर्ध्य आपसे पूछा गया और चार ऑप्शन आपको दे रखे हैं, आपको बताना है कौन सा सही होगा। तो इसका एक सूत्र होता है आपका v बराबर n इंटू लैम्डा। V क्या होता है? V होता है आपका वेग और आपका जो n है इसका मान क्या होता है? n मतलब होता है आपका आवृत्ति। तो आवृत्ति और गुणे लैम्डा, लैम्डा जो है इस प्रकार से लिखा जाता है, इस प्रकार से इसका चिन्ह होता है और ये आपका तरंग दैर्ध्य जो है वो होता है। तो इस प्रकार से आप लिख सकते हैं। अब प्रश्न में देखिए तो आपको तरंग दैर्ध्य जो है वो निकालना है, यानी कि जो लैम्डा इसी का मान निकालना है। तो आप इस n को क्या करेंगे, इस वेग के बटे में जो है वो ले जाएंगे। तो v आपका यानी कि जो वेग है ये आपका प्रश्न में दे रखा है कितना, 330। जो यहाँ पर n आप देख पा रहे हैं ये कितना दे रखा है, एन मैंने आपको क्या बताया, एन जो है आपका हो जाता है आवृत्ति, जो आपका प्रश्न में कितना दे रखा है दो सौ छप्पन बार दोलन करता है। आवृत्ति क्या होता है कि कोई चीज़ कितनी बार रिपीट होती है, यानी कि आपको वेग भी प्रश्न में पता है 330, एन आवृत्ति भी पता है दो सौ छप्पन, तो क्या यहाँ से आप लैम्डा का मान नहीं निकाल सकते हैं? क्या आप तरंग दैर्ध्य का मान यहाँ से नहीं निकाल सकते हैं? बिल्कुल निकाल सकते हैं। तो वेग की जगह आप रखेंगे 330, और बटे में आप जो है वो एन का मान रख देंगे, यानी कि आप रख देंगे दो सौ छप्पन। तो इस प्रकार से 330 बटे छप्पन को आप सॉल्व करेंगे तो आपकी जो तरंग दैर्ध्य है उसका मान जो है वो निकल कर आ जाएगा। तो 330 बटे दो सौ छप्पन को आप भाग करेंगे तो आपका एक दशमलव दो तीन मीटर जो है वो आ जाएगा। इसको आप चाहें तो कैलकुलेटर से कर सकते हैं। यहाँ पर मैंने आपको तरीका जो है वो बता दिया कि किस प्रकार से आपको प्रश्न जो है वो करना है। इसका सूत्र ध्यान में रखिएगा, इस प्रकार के प्रश्न भी काफ़ी बार आपके जो है वो पूछ लिए जाते हैं। बढ़ते हैं चलिए अपने अगले प्रश्न 14 की तरफ। अगला प्रश्न कह रहा है कि निम्नलिखित में से किस सदन में अध्यक्ष के लिए न्यूनतम आयु पात्रता जो अपने सदस्य हैं उससे अलग होती है, मतलब सदस्यों की जो आयु कितनी चाहिए होती है वो, और जो उसके अध्यक्ष हैं उसके लिए न्यूनतम जो आयु हो चाहिए होती है वो, वो दोनों में डिफरेंस किस में है, वो चार ऑप्शन दे रखे हैं, आपसे पूछा गया कौन सा सही होगा। चलिए बात करते हैं उत्तर की। तो आपका राज्यसभा बिल्कुल सही हो जाएगा। राज्यसभा का सदस्य बनने के लिए जो न्यूनतम आयु चाहिए होती है वो चाहिए होती है तीस वर्ष, जब बात की जाए न्यूनतम आयु सदस्य बनने के लिए। परंतु जो राज्यसभा है उसका कह सकते हैं अध्यक्ष बनने के लिए वो कितनी एज चाहिए होती, तो वो आपकी पैंतीस वर्ष जो है वो चाहिए होती। तो यही दोनों में पूछा गया था कि अपने सदस्यों से अलग है, तो देखिए तीस पैंतीस अलग है, यही इसलिए आपका राज्यसभा बिल्कुल सही हो जाएगा। बढ़ते हैं अपने अगले प्रश्न पंद्रह की तरफ कि भारत द्वारा पहला भूमिगत नाभिकीय परीक्षण किस वर्ष जो है वो किया गया था। चार ऑप्शन दे रखे हैं, आपको बताना है इन चारों में से कौन सा सही होगा। ऑप्शन ए, बी, सी या डी। मोस्ट इंपॉर्टेंट आपका क्वेश्चन है, काफ़ी कॉम्पिटेटिव लेवल में पूछा जा चुका है। बात करते हैं चलिए उत्तर की, तो आपका ऑप्शन नंबर सी 1974 जो है वो बिल्कुल सही हो जाएगा। भारत ने अपना पहला स्वदेशी जो परीक्षण परमाणु विस्फोट है वो 18 मई 1974 को किया था, और कहाँ किया था, तो राजस्थान जो है उसके जैसलमेर जो जिला है उसके पोखरण में जो है स्थित जो थार मरुस्थल है उसमें 107 मीटर की जो गहराई है इसमें जो है वो किया था। और एक स्थान भी इसमें दिया गया था, एल लेटर जो है इंग्लिश का एल अल्फ़ाबेट जो होता है इसमें जो है वो किया था। मैं एक बार फिर से रिपीट कर रहा हूँ कि भारत ने अपना पहला जो स्वदेशी परीक्षण परमाणु विस्फोट है वो 18 मई 1974 को कहाँ किया था, तो सबसे पहले राजस्थान, राजस्थान के अंतर्गत जैसलमेर जिला और जैसलमेर जिले के अंतर्गत पोखरण, और पोखरण में स्थित आपका जो थार मरुस्थल है उसमें 107 मीटर की जो गहराई है उसमें एल आकार जो है उसके स्थान पर जो है वो किया था। और प्रथम परमाणु परीक्षण के 24 साल बाद यानी कि 1974 जो आप देख पा रहे हैं इसके 24 साल बाद जो पोखरण में ही एट में दूसरा आपका परीक्षण जो है वो किया गया था, यानी कह सकते हैं एक बार फिर से जो है वो परीक्षण किया गया था। तो ये सभी पॉइंट ध्यान रखिएगा, कहीं से भी आपसे प्रश्न पूछा जा सकता है। अगला प्रश्न देखते हैं सोलह कि निम्नलिखित में से कौन सा कथन सतत और व्यापक मूल्यांकन सीसीई से संबंधित जो है वो है। तो चार ऑप्शन दे रखे हैं, आपको बताना है इन चारों में से कौन सा सही होगा। देखिए कभी आपको ना भी आ रहा हो, आपको क्या करना है, जो निगेटिव सेंस दे रहे हैं स्टेटमेंट उनको काटना है। अब देखिए सबसे पहला क्या कह रहा है, रट कर। तो क्या रट कर कभी आपका उत्तर सही हो सकता है? आप ऐसे ही इसको काट सकते हैं। आगे क्या कह रहा है, प्रभावी चिंतन सोच के लिए कोई रास्ता ही ना देना। तो क्या इस प्रकार के आपके कथन कभी सही हो सकते हैं? आप कहेंगे बिल्कुल नहीं। फिर कह रहा है कि बाल केंद्रित शिक्षण जो तरीके उनका समर्थन करना, ये हो सकता है। केवल मूल्यांकन यहाँ पर केवल लग गया, ये एक लिमिट तय कर देता है, तो आप कहेंगे बिल्कुल नहीं। तो आपका ऑप्शन कौन सा बचा? ऑप्शन सी बचा। तो आपको बिल्कुल भी ना पता हो कि यहाँ पर कौन सा कथन सतत और व्यापक मूल्यांकन से संबंधित है, तब भी आप लगा सकते हैं। बस आपको चार कथन में सही कथन का चुनाव करना है। तो आपका बाल केंद्रित शिक्षण तरीकों का समर्थन करना ऑप्शन सी जो है वो सही हो जाएगा। बढ़ते हैं चलिए अपने अगले प्रश्न सत्रह की तरफ। इसके अलावा वीडियो अभी तक आपने लाइक ना किया तो इतनी सारी इंफॉर्मेशन हम आपको प्रोवाइड कराना है, तो एक लाइक तो आपका बनता ही है। चलिए देखते हैं प्रश्न नंबर सत्रह। अगला प्रश्न सत्रह कह रहा है कि गौतम बुद्ध ने अपना पहला प्रवचन जो है वो कहाँ दिया था? प्रयाग में, लुम्बिनी में, गया में या सारनाथ में? और आपको बताना है इन चारों में से कौन सा जो है वो सही होगा। तो चलिए बात करते हैं उत्तर की। आपका ऑप्शन नंबर डी सारनाथ जो है वो बिल्कुल सही हो जाएगा। तो गौतम बुद्ध कह सकते हैं या महात्मा बुद्ध कह सकते हैं, भगवान बुद्ध कह सकते हैं, इन्होंने अपना पहला उपदेश जो है वो सारनाथ में जो है वो दिया था। और ज्ञान की प्राप्ति इन्हें कहाँ हुई थी? तो बोध गया में जो है वो ज्ञान की प्राप्ति हुई थी। जब ऑप्शन में ये दोनों देखने को मिलते हैं तब आपको कंफ्यूजन होती है, तो आप थोड़ा सा इसको इस प्रकार से जोड़ कर सकते हैं कि ज्ञान से आप बोध को जोड़ सकते हैं, इसी का दूसरा ही नाम होता है बोध करना या ज्ञान। तो उससे आप एक चीज़ को ध्यान रखेंगे तो दूसरा आपको सदैव याद रहेगा। बढ़ते हैं अपने अगले प्रश्न अट्ठारह की तरफ कि निम्नलिखित में से किसे छात्र द्वारा किए गए व्यवहार के अंतर्गत अच्छा माना जा सकता है? छात्र प्रश्न पूछने में स्वतंत्र महसूस करें, छात्र समय पर अपना गृह कार्य करें, छात्र कक्षा में सही अनुशासन में व्यवहार करें या छात्र अवधारणाओं के विचार को ग्रहण करने में कम समय लें। तो चार ऑप्शन है, आपको बताना है कौन सा सही होगा। बात कर लेते हैं उत्तर की, तो आपका ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही हो जाएगा कि छात्र प्रश्न पूछने में स्वतंत्र महसूस करें, क्योंकि छात्रों को हमेशा प्रश्न पूछने के लिए तभी प्रोत्साहित भी कर पाएंगे जब बच्चे स्वतंत्र रूप से जो प्रश्न है उसके उसको पूछने के लिए उत्सुक हों। तो ये या इसके संबंध में जो एनसीएफ है उसमें भी जो है वो बताया गया है कि छात्रों को खुद से प्रश्न बनाकर उस पर सोचना चाहिए और, और जवाब देने के लिए जो है वो सवालों का जो वयस्क हैं उन पर केवल जो है वो निर्भर नहीं रहना चाहिए। बढ़ते अपने अगले प्रश्न और लास्ट प्रश्न उन्नीस की तरफ। इस प्रश्न के बाद एक प्रश्न हम आपके लिए भी जो है वो देखेंगे, जो कि आपको वीडियो के मेन कमेंट में उत्तर बताना होगा। प्रश्न देखते हैं उन्नीस कि प्राचीन रोम कब जो है वो गणतंत्र बना। चार ऑप्शन दे रखे हैं, आपको बताना है कि इन चारों में से कौन सा सही होगा। प्राचीन रोम जो है वो कब गणतंत्र बना। चलिए बात करते हैं उत्तर की कौन सा सही होगा। तो आपका ऑप्शन नंबर ए छठी सदी ईस्वी पूर्व जो है आपका सही हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए।
चलिए बढ़ते हैं अपने प्रश्न की तरफ। जैसे कि सभी वीडियो में हम आपसे एक ना एक प्रश्न पूछते हैं। इस वीडियो का आपके लिए प्रश्न है कि हड़प्पा के लोग प्रयोग करना नहीं जानते थे, सोने का, चांदी का, लोहे का या कांसे का, इन चारों में से कौन सा सही होगा? वीडियो के मेन कमेंट में टाइप करके उत्तर अवश्य बताइएगा। इसी के साथ हमारे आज के प्रश्न 20 समाप्त होते हैं। कुल 20 में से आपके कितने प्रश्न सही रहे कमेंट सेक्शन में टाइप करके अवश्य अपना स्कोर बताइएगा, ताकि मुझे भी पता चले कि कितने आप जो प्रश्न हैं वो कर पा रहे हैं। यदि आप 15 से ज़्यादा प्रश्न यहाँ पर सही कर रहे हैं तो आपकी अच्छी तैयारी है, और यदि इससे थोड़ा सा कम है तो आपको थोड़ा सा और मेहनत करने की आवश्यकता है। तो इसी के साथ हमारे आज के प्रश्न समाप्त होते हैं। आज के वीडियो में इतना ही। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक अवश्य कीजिएगा, नए हैं चैनल पर तो सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए नमस्कार, थैंक यू फॉर वॉचिंग।